नमस्कार ग्राम देवरी सिंग्पुरा कभूतर अड्रेया पर ग्यारा सितंबर को एस्पी राहुल मिठास के देशाने देशन में कभूतर अड्रेया पर छापा मारा गया छापए मारी के दौरान मौरानी पुर्से पुलिस चेत्रादी कारी अभिशेक राहुल पूतवाली पुर्भारी संजे गुपता, रानी पूर्चोगी पुर्भारी टरण विजे सिंग एबं आपकारी इंस्पेक्टर रोशन नान ने संयक तुरूप से भारी फिलिजबल के साथ छापे मारी की सातिर सरा माफियों ने जमीन के अंदर बड़े बड़े टैंक बनाए हुए हैं जिनको जे विसी मसीन से खुदाई करवाकर नाली बनाई गई, नाली बनाकर कई टंकी वहन नष्ट किया गया, इस तरमियान ड्रोन केमरों का इस्तमाल किया जाता रहा, लगबग 8000 लीटर लहन नष्ट किया गया, वह 1000 लीटर के लगबग पकी हुई शराब, अवेत कच्ची शराब पकड़ी गई, डेरा पर रहने मालों को आवास हो गया, छापे मारी के तोरान डेरा पर कोई भी नहीं मिला, वह प्लिस बलके पहुँचने से पहले ही सब रफुचकर हो गए, कोई भी गरपतारी नहीं हो सकी, पत्तों के जड़ने से ब्रक्षों के बजूद नहीं मिटते जनाब, जड़ों को खाड़ भेकना है जरूरी, बसंत आते ही फिर से हरे बरे हो जाते हैं ये विसाल ब्रक्ष, तिन भर सच्थी है पूरे नगर में जगे जगे दुखाने, ग्रागों का लगा रहता है ताथा, बिक्तरी मात्र को मैलाओं का लिया जाता है सहारा, अब तो आलम यह है कि हर पांसो मीटर की दूरी पर कर सकते हैं मद्रापान, कच्छी शराब पीकर बहती धारा में भी आती है गहरी सुकून की नीन, पुलुस का सरदर्वनी कच्छी शराब थी, ऐसी एक घटना, 11 सितंबर को मुगरानीपुर के मद्र में बहने वाली सुखनाई नदी में लोगों ने प्रहतेकाल ही देखी, शंतोस रेगवार शराब के नशे में धुतो कर नदी में आराम फर्मा रहे थे, दूर से मरे हुए प्रतित हो रहे थे, लोगों ने देखा और सुचना पुलिस को दी, पुलिस मौके पर पहुँची तो देखा, शंतोस की सांसे चल रही थी, तुरंत करवाया स्वास्त केंद में भरती, पुलिस ने बचाई संतोस की जान, कबूतरा डेरा नाम भले ही हो, पर रियाइसी सुदाओं से परिपूर रियाइसी लागों का हम उना नजराते हैं, ये डेरे, इस जाती के पर मुक्स पूछा जाए, तो इनका कहना है कि ये वैपार हमारा पुस्तेनी वैपार है, जोसे बंद करवाया जाना सासन पर सासन की जादिती है, राजाओं की रियासतों में इनको मिलती थी मुक्तबू मी, और मिलता था उनका संदक्षन, राजा नहीं रहे तो क्या हुआ, रियासतें आवाद नहीं है तो क्या हुआ, हमारी जीवन यापन का मात्र एक सहारा हम से छीना ना जाए, इसके अलावा हम और कोई काम करना ही नहीं जानते, करे तो क्या करें, कच्ची सराब के बनने से देसी विदेसी सराब क बिक्तरी पर खासा असर पड़ता है सरकार पूरी कोशिशों के बाद भी पामंदी नहीं लगा पत्तों के जड़ने से ब्रक्षों के बजूद नहीं मिटते जना जड़ों को खाड़ फेकना है जरूरी बसंत आते ही फिर से हरे बरे हो जाते हैं विसाल ब्रक्ष तिन फर्स रस्ती है पूरे नगर में जगए जगए दुकाने गिरागों का लगा रहता है तांता बिक्तरी मात्र को मैलाओं का लिया जाता है सहारा अब तो आलम यह है कि हर पांसो मीटर की दूरी पर कर सकते हैं मद्रापान कच्ची शराब पीकर बहती धारा में भी आती है गहरी सुकून की नीन पुलिस का सर्दब्वनी कच्ची शराब थी ऐसी एक घटना 11 सितंबर कुम मुगरानीपुर के मद्द में बहने वाली सुखनाई नदी में लोगों ने प्रहते काल ही देगी शंतोस रेगवार शराब के नशे में धुतोकर नदी में आराम फर्मा रहे थे दूर से मरे हुए प्रतीत हो रहे थे लोगों ने देखा और सुचना पुलिस को दी पुलिस मौके पर पहुँची तो देखा शंतोस की सांसे चल रही थी तुरंत करवाया स्वास्त केंद में भरती पुलिस ने बचाई संतोस की जान कबूतरा डेरा नाम भले ही हो पर रियाशी सुग्दाओं से परियाशी लागों का नमूना नजराते हैं ये डेरे इस चाहती के प्रमुक से पूछा जाए तो इनका कहना है कि ये वैपार हमारा पुस्तेनी वैपार है जोसे बंद करवाया जाना सासन पर सासन की जादिती है राजाओं की रियासतों में इनको मिलती थी मुट्बूमी और मिलता था उनका संदक्शन राजा नहीं रहे तो क्या हुआ रियासतें आवाद नहीं है तो क्या हुआ हमारी जीवन यापन का मात्र एक सहारा हमसे च्छीना ना जाए इसके अलावा हम और कोई काम करना ही नहीं जानते करें तो क्या करें कच्ची सराब के बनने से देसी विदेसी सराब की बिक्री पर खासा असर पड़ता है सरकार पूरी कोशिसों के बाद भी पामंदी नहीं लगा पा रही है मवश बनने वाली सराब का सेवन अब नहीं हो पाता आवादी परती ऐसा ही एक मामला परती पुर के पास सिमला पूर डेरा पर पुलिस द्वारा की गई संयुक्त छाप मारी के दोरांग देखने को मिला हैंट पॉन से निकली तकरीबत 200 लीटर कच्छी शराब सरकार ने योजना के तहर जितने हैंट पूर लगवाई नहीं होंगे उससे कई गुना ज़्यादा सराब की अस्थाई दुकानों का रोजाना अपने निधार समय से खुलना तैय है गिरहाकों को बेसबरी से दुकान पूरने का इंतिजार रहता है बिना किसी टेंट या तंबू के लगने वाली कच्छी शराब की दुकानों का समय की नजाकत को देखकर समय समय पर इस्थाना अंतरन भी होता रहता है मौरानी पूर से मंगल सिंग सेंगर की रिपोर्ट